हाय, मैं हूं मोहित, आप देख रहे हैं technical vats. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि आप लोगों के लिए बेस्ट फोन अंडर 15,000 में कौन सा होने वाला है, जिसे आप लोग अभी बाय कर सकते हो इसी ग्रेट रिपब्लिक डे सेल में या फिर bigsavingdays sale में। तो दोस्तों आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है, तो ही आप लोगों को यहाँ पे समझ में आने वाला है कि आप लोगों के लिए बेस्ट फोन कौन सा होने वाला है अंडर 15,000 में। चाहे मैं बात करूँ कैमरा के बारे में, चाहे मैं बात करूँ गेमिंग के बारे में, मैं सब आप लोगों को बताने वाला हूँ इसी वीडियो में। तो चलिए दोस्तों फिलहाल आज के इस वीडियो को हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला फोन आप लोग खरीद सकते हो Realme 8। अभी आप लोग खरीदते हो तो इसमें आप लोगों को ढाई हजार का ऑफ मिलने वाला है प्रीपेड में या फिर एक्सचेंज में। इसका छह जीबी वाला वेरिएंट को आप लोग अभी खरीद सकते हो साढ़े चौदह हजार रुपये से। आईसीआईसीआई का कार्ड लगाते हो तो और आप लोगों को यहाँ पे डिस्काउंट मिलने वाला है। तो चलिए अब मैं फीचर्स के बारे में बात कर लेता हूँ, इसमें क्या-क्या हम लोगों को फीचर्स देखने को मिलता है। 6.4 इंच का full H D plus AMOLED display, 16 megapixel का सेल्फी कैमरा हम लोगों को इस फोन में मिलता है। वहीं दोस्तों मैं रियर कैमरा के बारे में बात करूं तो इस फोन में हम लोगों को क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिलता है। बैक साइड में पहला जो कैमरा मिलता है 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, दूसरा 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा और जो तीसरा और जो चौथा कैमरा मिलता है बेकार का वही दो दो मेगापिक्सल का। तो दोस्तों कैमरा के लिए भी आप लोग इस फोन को बाय कर सकते हो। अब मैं बात कर लेता हूं प्रोसेसर की, तो इसमें हम लोगों को देखने को मिलता है मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव गेमिंग प्रोसेसर। तो अगर आप लोगों को गेमिंग के लिए फोन चाहिए था तो आप लोग इस फोन को अभी आप लोग खरीद सकते हो। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी इस फोन में अवेलेबल है, 30 वाट का fast charging, in display fingerprint sensor हम लोगों को इस फोन में भी देखने को मिल जाता है। देखिए सेम फीचर्स के साथ, मतलब कि लगभग लगभग आप लोगों को सेम फीचर्स देखने को मिलता है Redmi Note 10s में। तो दोस्तों Redmi Note 10s को आप लोग खरीद सकते हो पंद्रह हज़ार रुपये से, लेकिन उसमें आप लोगों को चार जी बी का रैम ही मिलेगा और आप लोगों को चौंसठ जी बी का ही इंटरनल स्टोरेज मिलने वाला है। लेकिन दोस्तों Realme 8 आप लोगों को इसी सेल में मिलने वाला है साढ़े चौदह हज़ार रुपये में। इसमें आप लोगों को छह जीबी का रैम मिलेगा और एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। तो इसलिए आप लोगों को Realme 8 में बेनिफिट मिलने वाला है। वैसे आप लोग Note 10s को भी खरीद सकते हो, लेकिन मेरी माने तो आप लोगों को अभी Realme 8 को खरीदना चाहिए। तो दोस्तों हमारा यहाँ पे नेक्स्ट फोन निकल के आता है Moto G40 Fusion। Sale वगैरह में अभी आप लोगों को शायद साढ़े तेरह चौदह हज़ार रुपये में ये अभी आप लोगों को मिलने वाला है। तो इस फोन में आप लोगों को क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलता है, इसमें हम लोगों को 6.78 इंच का full H D plus one twenty hertz का डिस्प्ले मिलता है, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी। और वहीं दोस्तों मैं रियर कैमरा के बारे में बात करूं तो इसमें ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप दिया गया है। पहला जो कैमरा मिलता है 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, दूसरा 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा और जो तीसरा कैमरा मिलता है वही दो दो वही एक ही दो मेगापिक्सल का। ये कंपनी वाले क्यों देते हैं मुझको पता नहीं। तो कैमरा के लिए भी आप लोग इस फोन को खरीद सकते हो। स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी वाला प्रोसेसर देखने को हम लोगों को मिलता है, तो गेमिंग भी आप लोगों को इस फोन में काफी बेटर मिलने वाला है। छह हज़ार एम एच का बैटरी मिलता है, तो गेमिंग के लिए खरीदना है तो भैया आप लोग खरीद सकते हो। और इसमें हम लोगों को ट्वेंटी वाट का फास्ट चार्जिंग अवेलेबल मिलता है। और सबसे बड़ा खासियत इसमें ये मिलता है, ये स्टॉक एंड्रॉयड के साथ आता है, मतलब कि इस फोन में आप लोगों को कोई भी फालतू एड्स वगैरह या फिर फालतू ऐप वगैरह इंस्टॉल देखने को नहीं मिलने वाला है। तो दोस्तों हमारा यहाँ पे नेक्स्ट फोन आता है Realme 8i। अभी आप लोगों को इसमें 2000 का डिस्काउंट अवेलेबल मिल जाएगा, तो ये गेमिंग के लिए आप लोगों के लिए बेस्ट फोन होने वाला है अंडर 15,000 में, और कैमरा भी इसमें आप लोगों को बेस्ट ही मिलता है। तो चलिए क्या क्या इसमें फीचर्स देखने को हम लोगों को मिल जाता है। Full H D plus one twenty hertz का डिस्प्ले मिलता है, सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेल्फी। वहीं दोस्तों मैं रियर कैमरा के बारे में बात करूं तो ये ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप के साथ आता है। पहला 50 मेगापिक्सल का हम लोगों को मेन कैमरा मिलता है और दूसरा और जो तीसरा कैमरा मिलता है वही दो दो मेगापिक्सल का, कोई काम का नहीं है। और हम लोगों को इस फोन में पाँच हज़ार एम एच का बैटरी अवेलेबल देखने को मिल जाता है, एटीन वाट का फास्ट चार्जिंग, और इसमें हम लोगों को मीडियाटेक का जी नाइन्टी सिक्स प्रोसेसर मिलता है बारह हज़ार रुपये में ही। मैंने आप लोगों को Realme 8 के बारे में बताया, Realme 8 अभी साढ़े चौदह हज़ार के प्राइस रेंज में अवेलेबल है, लेकिन दोस्तों यहाँ, यहाँ पे आप लोगों को लगभग सेम ही प्रोसेसर अवेलेबल मिलता है Realme 8i में। तो आप लोगों को गेमिंग के लिए फ़ोन चाहिए था तो अभी आप लोग Realme 8i को बाय कर सकते हो। प्लस इसमें आप लोगों को वन ट्वेंटी हर्ट्ज का डिस्प्ले मिलता है, साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर भी आप लोगों को मिल जाता है। तो दोस्तों Realme 8i को भी आप लोग बाय कर सकते हो। वैसे दोस्तों Realme Narzo 30 भी आता है, लेकिन इसमें कोई भी डिस्काउंट अभी अवेलेबल नहीं है। Realme Narzo 30 में आप लोगों को लगभग लगभग यहाँ पे सेम ही फीचर्स देखने को मिलता है, कुछ आप लोगों को अंतर देखने को मिलता है। जैसे कि Realme Narzo 30 आता है 90 हर्ट्ज डिस्प्ले के साथ, 8i में आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का डिस्प्ले देखने को मिलता है, जबकि दोस्तों Realme Narzo 30 में आप लोगों को 30 वाट का फास्ट चार्जिंग मिलता है, 8i में आप लोगों को 18 वाट का ही मिलता है। लेकिन यहाँ पे Narzo 30 में कोई भी डिस्काउंट नहीं है, तो इसलिए मैं आप लोगों को बोलने वाला हूँ आप लोगों को Realme 8i के साथ जाना चाहिए। तो हमारा नेक्स्ट फोन यहाँ पे आता है Moto G31। आप लोगों को एक एमोलेड डिस्प्ले वाला फोन चाहिए था तेरह हज़ार के आसपास, तो आप लोग Moto G31 को ले सकते हो। इसमें आप लोगों को क्या क्या फीचर्स अवेलेबल मिलता है, 6.47 इंच का फुल एच डी प्लस AMOLED वाला आप लोगों को डिस्प्ले मिलता है, 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा के बारे में बात करूं, मतलब रियर कैमरा के बारे में बात करूं तो ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप के साथ आता है Moto G31। पहला कैमरा 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, दूसरा कैमरा जो इसमें मिलता है 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा। जबकि दोस्तों हम लोगों को Realme 8i और Realme Narzo 30 में कोई भी हम लोगों को वाइड एंगल कैमरा नहीं मिलता है, तो आप लोगों को वाइड एंगल कैमरा भी इसमें आप लोगों को देखने को मिल जाता है Moto G31 में। और ये Moto G31 MediaTek G85 processor के साथ आता है, पाँच हज़ार एम एच बैटरी मिलता है और इसमें आप लोगों को फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को एक एमोलेड डिस्प्ले के साथ एक फ़ोन चाहिए था तो आप लोग Moto G31 के साथ जा सकते हो।
लेकिन दोस्तों अगर आप लोगों को गेमिंग के लिए फ़ोन चाहिए मोटो जी थर्टी वन, तो मैं आप लोगों को बोलूँगा बिल्कुल ये फ़ोन नहीं लेना। मतलब कि इसमें आप लोग गेमिंग वगैरह कर सकते हो, लेकिन आप लोगों को बेटर गेमिंग किसमें मिलने वाला है, Realme 8i में, या फिर दोस्तों आप लोगों को मिलने वाला है मोटो जी फोर्टी फ्यूजन में, या फिर Realme 8 में। तो मोटो जी थर्टी वन को भी आप लोग बाय कर सकते हो क्योंकि इसमें एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। तो यहाँ पे हमारा नेक्स्ट फ़ोन आता है इन्फिनिक्स नोट इलेवन। इसमें भी हम लोगों को 6.7 इंच का फुल एच डी प्लस एमोलेड वाला डिस्प्ले मिलता है। तो यहाँ भी आप लोगों को एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है इसमें। और वहीं दोस्तों मैं रियर कैमरा के बारे में बात करूँ तो ये ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप के साथ आता है। पहला कैमरा मिलता है मेन कैमरा मतलब कि 50 मेगापिक्सल का, दूसरा और जो तीसरा कैमरा मिलता है वही दो दो मेगापिक्सल का। मीडियाटेक जी एटी एट प्रोसेसर के साथ आता है, पाँच हज़ार एम एच बैटरी मिलता है और thirty three fast thirty three watt fast charging के साथ आता है इन्फिनिक्स नोट 11। तो भी ये भी आप लोगों के लिए बेस्ट फोन होने वाला है अंडर 15,000 में। इसका प्राइस है साढ़े बारह हज़ार रुपये, तो आप लोग इसको भी बाय कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे लास्ट फोन आता है, आप लोगों को एक नॉन चाइनीज फोन चाहिए तो यहाँ पे आप लोग जा सकते हो सैमसंग एम ट्वेंटी वन के साथ। तो इसमें हम लोगों को क्या क्या खासियत देखने को मिलता है, इसमें भी हम लोगों को एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, 6.4 इंच का फुल एच डी प्लस एमोलेड वाला डिस्प्ले हम लोगों को देखने को मिलता है, 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। वही दोस्तों मैं रियर कैमरा के बारे में बात करूँ तो इस फोन में हम लोगों को पहला जो कैमरा मिलता है 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, दूसरा 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा और तीसरा कैमरा मिलता है 5 मेगापिक्सल का शायद मैक्रो कैमरा मिलता है। तो ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप के साथ आता है। तो दोस्तों सैमसंग एम ट्वेंटी वन लेना है तो आप लोग ले सकते हो, एक नॉन चाइनीज फोन, इसमें एमोलेड डिस्प्ले मिलता है और आप लोगों को कैमरा भी बेटर देखने को मिलता है। इसमें आप लोगों को सबसे बड़ा बेनिफिट ये मिलता है 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा मिलता है और 5 मेगापिक्सल का मैक्रो या शायद डेप्थ सेंसर मिलता है, ये देखना पड़ेगा मुझे याद नहीं। तो ये सारा चीज आप लोगों को इसमें मिलता है सैमसंग एम ट्वेंटी वन में। वहीं दोस्तों मैं प्रोसेसर के बारे में बात करूं तो M twenty one Exynos nine six one one processor के साथ आता है। तो आप लोगों को गेमिंग के लिए फ़ोन चाहिए था तो सैमसंग एम ट्वेंटी वन मैं आप लोगों को बोलूँगा बिल्कुल नहीं लेने, लेकिन दोस्तों कैमरा वगैरह के लिए आप लोगों को ये फ़ोन लेना है और आप लोगों को एमोलेड डिस्प्ले वाला फ़ोन चाहिए और एक नॉन चाइनीज़ फ़ोन चाहिए तो आप लोगों को एम ट्वेंटी वन के साथ जाना चाहिए। प्लस इसमें हम लोगों को छः हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिलता है। तो दोस्तों <laughs> यहाँ भी ठीक है, तो आप लोग ले सकते हो, बड़ा बैटरी के साथ आता है सैमसंग एम ट्वेंटी वन। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को यहाँ पे ये बता दिया कि आप लोगों को कौन सा फ़ोन को बाय करना चाहिए अंडर 15,000 में। अंडर 15,000 में और बहुत सारा फ़ोन आता है, रेडमी 10 प्राइम और कौन कौन सा, अभी तो रेडमी नोट 10 अभी अवेलेबल ही नहीं है अमेजोन पे। तो दोस्तों मेरे विचार से जो बेस्ट फ़ोन था अंडर 15,000 में मैंने आप लोगों को यहाँ पे ये इन्फॉर्म कर दिया। तो दोस्तों फिलहाल आज के इस वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दे, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और हाँ इस वीडियो को शेयर करना ना भूले। तब तक के लिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही था। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।